जय हिंद दोस्तों, मैं ऋतिक राज स्वागत करता हूं अपने YouTube channel form fill up की knowledge में। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे दो Assam Rifles 2022 की जो न्यू रिक्रूटमेंट है, दो ग्रुप सी और ग्रुप बी पोस्ट पे, उसका हम लोग ऑनलाइन आवेदन कैसे करें मोबाइल से सरकारी रिजल्ट के माध्यम से। तो दोस्तों अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कीजिएगा और यहाँ पे सर्च कीजिएगा सरकारी रिजल्ट। जैसे ही दोस्तों सरकारी रिजल्ट हम लोग सर्च करेंगे, यहाँ पे आएगा सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। हम लोग इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। जैसे ही हम लोग इस पर सरकारी रिजल्ट का जब हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं लेटेस्ट जॉब में दो नंबर में Assam Rifles Tradesman वैकेंसी। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों छः जून 2022 से ही, छः छः दो हज़ार बाईस से ही इसका आवेदन स्टार्ट हो रहा है। ये देखिए, और यहाँ पे बहुत बता रहा है कि हवलदार operator radio tenth plus two intermediate pass होना चाहिए, वो साइंस से या आईटीआई पास होना चाहिए, हवलदार क्लर्क इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, पैंतीस वर्ड पर मिनट, ये सब क्वालिफिकेशन दिखा रहा है। आप लोग भी खोल के देख सकते हैं किस राज्य में कितने पोस्ट हैं, ये सब दिखा रहा है। तो हम इस सबको स्क्रॉल करके दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक here करते हैं। जैसे ही दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये Assam Rifles का ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा। अब इस वेबसाइट को हम जब स्क्रॉल करके नीचे आते हैं तो यहाँ पे बोल रहा है एडवर्टाइजमेंट नंबर। देखिए यहाँ पे Assam Rifles technical and tradesman recruitment rally 2022, ये पहले से ही एक ही ऑप्शन है। जेंडर में आप अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा, मेल या फीमेल। स्टेट, आप किस राज्य के अस्थायी निवासी हैं, मतलब जिस राज्य में आपका घर है, जिस राज्य से आपका निवास प्रमाण पत्र है, वहीं राज्य सेलेक्ट कीजिएगा दोस्तों, दूसरा राज्य सेलेक्ट मत कीजिएगा। आपके आधार कार्ड पे अगर दिल्ली का एड्रेस हो, आप बिहार सेलेक्ट मत कीजिएगा। चाहे आप बिहार रहते हैं या कहीं रहते हैं, जो आपका आधार कार्ड पे एड्रेस है या आपका निवास प्रमाण पत्र है, वहीं सेलेक्ट कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे बिहार सेलेक्ट कर लेता हूँ। वो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे बोल रहा है ट्रेड अप्लाइड फॉर, मतलब आप किस ट्रेड में अप्लाई कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे हवलदार रेडियो लाइन सी कॉम, इसमें दोस्तों इंटरमीडिएट पास मांगा है आईएससी, तो मैं आईएससी कर लिया हूँ, मैं इसमें सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसमें सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे बोल रहे हैं अप्लाइड कास्ट फॉर, आप किस कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं, तो हम ई डब्ल्यू एस से अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है आप टेंथ और ट्वेल्थ दोनों किए हैं या टेंथ और आईटीआई ये किए हैं, आप जो किए हैं वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे दोस्तों आप सर्च कर सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बोल रहा है यहाँ पे I agree. अब जैसे ही हम I agree button पे क्लिक करेंगे दोस्तों, हम I agree button पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का फेस खुल के आएगा। अब हम आप लोगों को बता दें, इसमें देखिए यहाँ पे फर्स्ट नेम में अपना नाम डाल लीजिएगा, फिर लास्ट नेम में डाल लीजिएगा। जैसे मेरा नाम ऋतिक राज हुआ तो पहले हम ऋतिक डाल लेते हैं, उसके बाद राज, राज डाल लेते हैं। जैसे हम अगर मेरा नाम ऋतिक कुमार झा होता है तो हम फर्स्ट नेम में ऋतिक, मिडिल नेम में कुमार, लास्ट नेम में झा डालेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पापा का नाम डालना है, उसके बाद माँ का नाम डालना है। अगर यहाँ पे सबसे ऊपर आधार नंबर बोल रहा है, ये दोस्तों डालना मैंडेटरी नहीं है, अगर आप डाल भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दोस्तों वो एग्जांपल के तौर पे आपको लिख के बता रखा है। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा, उसके बाद रिलीजन अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। रिलीजन में आप जो भी है, हिंदू, जैन, मुस्लिम, अदर्स, पारसियन जो भी हैं दोस्तों, तो हम हिंदू हैं तो यहाँ पे हिंदू सेलेक्ट कर लेते हैं। वहाँ पे बोल रहा है phone number with STD code, ये मैंडेटरी नहीं है, आपके पास है तो डालिएगा ना छोड़ दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे ईमेल डाल लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे डोमिसाइल दोस्तों इसके पहले वाले जो फेस था उसी में आपको डालना था, तो डोमिसाइल सेलेक्ट नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है कैंडिडेट सर्टिफिकेट, ये देखिए अगर आप इस सबसे आते हैं जैसे गढ़वालियन, कुमोनियंस, डोरगास, ये सब ले, लद्दाखी, कश्मीरी, ये सब अगर आप आते हैं तो ये सब सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो इसको छोड़ दीजिएगा। अब यहाँ पे बात करें दोस्तों तो आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डालना है। तो एड्रेस में कैसे डालना है, अपना जैसे हाउस लिख दीजिएगा, हाउस नंबर लिख दीजिएगा, और भी पोस्ट लिख दीजिएगा, पुलिस स्टेशन लिख दीजिएगा। डिस्ट्रिक्ट इसमें नहीं लिखिएगा, डिस्ट्रिक्ट के ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, स्टेट यहाँ पे लिख दीजिएगा, पिन कोड यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब बोल रहा है करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर आपका अलग अलग है तो यहाँ पे सेम मतलब ये क्लिक कीजिए, नहीं तो इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद बोल रहा है दोस्तों अगर आप जनरल कैटेगरी छोड़ के, जैसे जनरल छोड़ के एससी से आवेदन दे रहे हैं, एसटी से आवेदन दे रहे हैं, ओबीसी से दे रहे हैं, ईडब्ल्यूएस दे रहे हैं, तो आपको यहाँ पे अपना जाति लिखना होगा। जाति लिखने, जैसे मैं ब्राह्मण जाति से आता हूँ तो यहाँ पे अपना जाति लिख दीजिएगा। जाति लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे अब अपना मतलब दोस्तों 50 से 80 के बी के बीच आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट, जैसे अगर आप ई डब्ल्यू एस हम आवेदन दे रहे हैं तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, अगर कोई एस सी से आवेदन रहा है तो एस सी का सर्टिफिकेट, जिस भी कैटेगरी से आवेदन दे रहे हैं जनरल छोड़ के, वो सर्टिफिकेट का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है जाति लिख के। उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन में दोस्तों अगर आप टेंथ टेंथ जिस बोर्ड से किए हैं वो बोर्ड यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं बिहार मेरा घर है, मैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड से किया हूँ तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। किस ईयर में पास किए थे, टोटल कितने नंबर का एग्जाम हुआ था, मतलब कितना नंबर आपको प्राप्त हुआ था, परसेंटेज खुद ब खुद कैलकुलेट करके आ जाएगा। फिर इंटरमीडिएट में यहाँ पे देखिए mandatory subject English, mathematics, science, मतलब आपको इंटरमीडिएट में दोस्तों आप सीधी सीधी बात ये है पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश जो होता है ये सब्जेक्ट से आप इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, तभी आप रेडियो ऑपरेटर में अप्लाई कर सकते हैं। किस ईयर में पास किए थे, कितने नंबर का एग्जाम हुआ था, कितना नंबर आपको आया था, परसेंटेज खुद ब खुद ले लेगा। अगर आपके पास टेक्निकल क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे जानकारी दीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। उसके बाद कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे जानकारी दीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा।
I have result uploaded या मतलब अपलोडिंग, आप रिजल्ट अपलोड कर सकते हैं, मतलब आपके पास रिजल्ट आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों बोल रहा है जो फोटोग्राफ है, डॉक्यूमेंट्स should be between तीस आईडी डॉक्यूमेंट्स। देखिए बोल दोस्तों बोल रहा है जैसे आईडी डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो टेंथ का मार्कशीट जो है वो 50 से 80 के बी के बीच में अपलोड करना है। और आईडी डॉक्यूमेंट्स टाइप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा आप क्या अपलोड करेंगे, परमानेंट रेसिडेंट यानी कि निवास प्रमाण पत्र, Aadhaar card, voter ID card, driving licence, आपको जो भी सिलेक्ट करना है। मैं जैसे मैं आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे वो अपलोड कीजिएगा। जो आईडी प्रूफ रहेगा, डॉक्यूमेंट्स रहेगा, वो 50 से 80 के बी के बीच होना चाहिए। आपका फोटोग्राफ जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होता है वो दोस्तों आपको 30 से 50 के भी होना चाहिए। ये सब अपलोड करने के बाद यहाँ पे बोल रहा है आपके पास कोई क्रिमिनल केस या कोई पेंडिंग में है, कुछ भी है तो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, उसके बारे में जानकारी दीजिए। अगर ये सब नहीं है तो इसको छोड़ दीजिए। अगर कोशिश कीजिएगा दोस्तों ये सब जिनके ऊपर रहता है वो डिफेंस में नहीं जा सकते हैं। उसका डिक्लेरेशन की बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पे अपना प्लेस लिखना है। फोटो और मार्कशीट 30 से 50 के भी होना चाहिए और जो आईडी डॉक्यूमेंट्स जैसे आधार कार्ड है उसको 50 से 80 के भी होना चाहिए। और यहाँ पे कैप्चा फिल कर लीजिएगा। कैप्चा फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करिएगा। जैसे ही सबमिट पे क्लिक कीजिएगा दो बार ओके का ऑप्शन आएगा। ओके करने के बाद snap face please print application check status receipt form ऐसे करके आएगा। हम इसको ओके करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों हम इसको ओके करेंगे, यहाँ पे बोल रहा है देखिए एप्लीकेशन स्टेटस एक्सेप्टेड, और यहाँ पे अपना आपका नाम दिखा देगा, एप्लीकेशन नंबर दिखा देगा। और ये सब दिखाने के बाद यहाँ पे बोल रहा है प्रिंट एप्लीकेशन। यहाँ पे जैसे ही हम प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन जो है यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। अब यहीं से आपको रैली डेट दिखाएगा, जो पाँच किलोमीटर का दौड़ होता है चौबीस मिनट में, वो यहीं से दिखाएगा। तो फिर दोस्तों हम चलते हैं सरकारी रिजल्ट के होम वेबसाइट पे, और वहाँ से फिर हम लोग देखते हैं कि ये जो है ना दोस्तों, इसका हम एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करें। तो हम लोग फिर यहाँ पे सरकारी रिजल्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे Assam Rifles जो ट्रेड्समैन इसको है, इस पर क्लिक करते हैं और इसको स्क्रॉल करके आगे बढ़ते हुए और यहाँ पे आते हैं दोस्तों। और यहाँ पे देखिए ये अप्लाई ऑनलाइन, इस पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब जैसे ही हम लोग इसको क्लिक करेंगे यहाँ पे, अब यहाँ पे दोस्तों देखिए यहाँ पे you can reprint form, reprint form, और यहाँ सर्च चेक पे आके दोस्तों हम यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल के और कैप्चा डाल के जैसे ही दोस्तों हम गेट डिटेल्स पे करेंगे तो आपको दिखा देगा कि आपने किस ट्रेड में अप्लाई किया है और यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन आ जाएगा और पेमेंट स्टेटस। जैसे ही दोस्तों वहाँ पे सक्सेसफुली अप्लाई करने के बाद फिर से हम सरकारी रिजल्ट अपने क्रोम ब्राउज़र पे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों देखिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया हुआ है और पे एग्ज़ाम फ़ीस तीन नंबर में पे एग्ज़ाम फ़ीस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे, हमारा कुछ अगला वेबसाइट दोस्तों कुछ इस तरह का खुल के आएगा, जिस पे आप यहाँ पे I agree करेंगे और प्रोसीड करेंगे। जैसे ही हम प्रोसीड करेंगे, यहाँ पे Assam Rifles का लोगो आ जाएगा और फ़ी कैटेगरी पेमेंट करने का ऑप्शन आएगा। तो एप्लीकेशन फ़ी ग्रुप बी और ग्रुप सी, आप जिस भी पोस्ट से हैं तो जिसमें मैं अप्लाई किया था वो ग्रुप सी में है, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। और जैसे ही हम दोस्तों सिलेक्ट करेंगे, अगला फेस कुछ हमारा इस तरह का खुल के आएगा, जिसमें दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी सबसे ऊपर दिखा देगा, name of the candidate, father's name, ये सब आप अपना फिल कर लीजिएगा। Name of the candidate, father's name, date of birth और यहाँ पे दोस्तों ट्रेड, आप जिस ट्रेड के लिए अप्लाई किए थे, जैसे मैं हवलदार के लिए अप्लाई किया था, तो दोस्तों यहाँ पे मैं हवलदार, देखिए दोस्तों यहाँ पे हवलदार हवलदार ऑपरेटर रेडियो, ये मैं फिल कर लेता हूँ। उसके बाद कैटेगरी, आप किस कैटेगरी से आवेदन दिए थे दोस्तों, जनरल से या ई डब्ल्यू ओ बी सी, तो मैं जनरल से हूँ क्योंकि मैं ई डब्ल्यू एस अप्लाई किया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, रिमार्क में अपना जो डालना है वो डाल लीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा रिमार्क को। उसके बाद फिर से जो फी पेमेंट है दोस्तों, वो आप मतलब अपना किस नाम और पता और डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पे मतलब लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे वो नाम डाल दीजिएगा जिस नाम से लेना चाहते हैं, date of birth, mobile number, email ID और यहाँ सभी चीज़ बारीकी से फिल कीजिएगा, एक बार अच्छे से मिला लीजिएगा। ट्रेड भी अपना जिस ट्रेड में आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा वहीं सेलेक्ट कीजिएगा और सब कुछ दोस्तों अच्छे से फिल करने के बाद कैप्चा फिल कर लीजिएगा। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों जैसे ही हम सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, अगला फेस हमारा कुछ इस तरह का आएगा। जो भी हम डिटेल्स फिल किए हैं वो सब आपको दिखा देगा। एक बार आप अच्छे से मिला लीजिएगा। मिलाने के बाद कन्फर्म पे क्लिक कीजिएगा। जैसे दोस्तों हम कन्फर्म पे क्लिक करेंगे, कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, आप किस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं। आप जिस भी माध्यम से दोस्तों पेमेंट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, स्टेट बैंक इंडिया का नेट बैंकिंग है, अदर बैंक इंटरनेट बैंकिंग है, रुपे कार्ड, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, कुछ भी माध्यम से दोस्तों आप पेमेंट कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। अगर आपका ही पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है तो कुछ इस तरह का मैसेज आएगा। आप लोग देखिए पेमेंट डन सक्सेसफुल ऑन सात जून दो हज़ार बाईस बारह चालीस ए एम है। अभी के टाइम में पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे click here to download receipt, आप यहाँ पे अपना रिसिप्ट डाउनलोड कर लीजिएगा। और रिसिप्ट डाउनलोड करने के बाद दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म भरने और पेमेंट करने के बाद यहाँ पे फिर से सरकारी रिजल्ट खोलिएगा और यहाँ पे Assam Rifles पे फिर से क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आइएगा। और नीचे स्क्रॉल करके आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे चार नंबर में है रीप्रिंट फॉर्म, इस पर आप लोग क्लिक कीजिएगा। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग अपना यहाँ पे प्रिंट अप्लीकेशन पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही दोस्तों आप लोग प्रिंट अप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, आप लोगों के अप्लीकेशन प्रिंट हो जाएगा। और इन सभी अप्लीकेशन फॉर्म को और जो पेमेंट किए हैं उन सभी एक एक कागज़ को जो प्रिंट किए हैं, जितने मैंने वीडियो बनाया है, जितने में दोस्तों मैंने प्रिंट किया है, वो सभी को आप लोगों को रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये दोस्तों वहाँ पे मांगा जाता है। जब आप भर्ती में जाते हैं दोस्तों तो आपसे वो एक एक चीज़ बारीकी से वो सब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में मांगा जाता है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो की जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।